धनतेरस के दिन खरीद लाना दस रुपए की ये एक चीज, हो जाओगे धनवान। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दोस्तों 29 अक्टूबर 2024 धनतेरस के दिन सोना चांदी नहीं बल्कि 10 रुपए की यह एक चीज घर ले आना। धन की देवी माँ लक्ष्मी जी साथ आएँगी। दोस्तों, साल 2024 में धनतेरस का पर्व 29 अक्टूबर को मनाया जाएगा। साथ ही साथ अगर आप धनतेरस पर यह एक चीज अपने घर धनतेरस वाले दिन लाते हैं तो ऐसा समझ लीजिए माँ लक्ष्मी इतना प्रसन्न होती हैं कि वह खुद आपके घर आती हैं और कभी आपके घर को छोड़कर नहीं जाती हैं। विशेषकर आज की वीडियो में जो दस रुपए की चीज़ हम आपको बताने वाले हैं, ये चीज़ अगर आप धनतेरस पर लाते हैं तो फिर कभी आपके घर में धन की कमी नहीं होती है। धनतेरस के दिन बहुत ही शुभ होता है और इस दिन इन चीज़ों को खरीदने से हमेशा धन में वृद्धि होती है, धन जो है बढ़ता चला जाता है। तो वैसे तो धनतेरस पर सोना चांदी बहुत ही सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसकी खरीदारी की जाती है, लेकिन आपको बता दें कि शास्त्रों में कुछ ऐसी चीज़ें खरीदने के बारे में बताया गया है जिन्हें आप यदि धनतेरस के दिन खरीदते हैं तो फिर आपके घर में सब कुछ उत्तम ही उत्तम होता है, सब कुछ शुभ होता है। इन चीज़ों को खरीदने से घर में शुभता आती है और जितने भी दरिद्रता है, गरीबी है, धन से जुड़ी समस्याएँ हैं, बिल्कुल जीवन से दूर हो जाती हैं। तो आज की वीडियो में जो चीज़ें हम आपको बताने वाले हैं, अगर आप धनतेरस के दिन इन चीज़ों को खरीद कर अपने घर पर लाते हैं, जिन्हें खरीदने में आपको ज़्यादा पैसे भी खर्च नहीं करने हैं, मात्र दस रुपए में आप इन चीज़ों को खरीद सकते हैं। और इन चीज़ों को जब आप धनतेरस के दिन घर में खरीद कर लाते हैं तो लक्ष्मी जी के साथ साथ धन के देवता कुबेर जी भी प्रसन्न होते हैं और फिर आपके घर में धन बढ़ता चला जाता है। तो धनतेरस का दिन एक ऐसा दिन है जिस दिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है जो खरीदना बहुत ही शुभ होता है और इन चीज़ों को खरीदने से हमेशा पूरे साल घर में जो है माँ लक्ष्मी जी की कृपा बरसती है और कभी भी जीवन में धन की कमी नहीं आती है। तो चलिए बात कर लेते हैं, पहली चीज़ कौन सी है, वह चीज़ कौन सी वह वस्तु है जो आपको धनतेरस के दिन विशेषकर जरूर खरीदनी चाहिए, क्योंकि यह एक चीज़ अगर आप धनतेरस पर खरीदते हैं और खरीद कर अपने घर लाते हैं तो माँ लक्ष्मी जी के साथ साथ तो आती हैं, माँ लक्ष्मी तो आती हैं और फिर कभी आपके घर में धन की कमी नहीं होती है। यहाँ पर सबसे पहली वस्तु है पान का पत्ता। तो पान के पत्ते में स्वयं माँ लक्ष्मी जी का वास होता है, पान के पत्ते में माँ सरस्वती का वास होता है और पान के पत्ते में माँ पार्वती और मंगला देवी का भी स्थान होता है। साथ ही साथ आपको बता दें कि शिव और कामदेव का निवास पान के पत्ते में है और बहुत सारे देवी देवता जो हैं पान के पत्ते में वास करते हैं। तो आपको इस दिन पान का पत्ता ज़रूर खरीद कर लाना है। कितने लेकर आए? दो पान के पत्ते भी आप ला सकते हैं, पाँच भी ला सकते हैं, आप एक पत्ता भी पान का खरीद कर ला सकते हैं। तो दस रुपए में आप या पाँच रुपए में आपको एक पान का पत्ता मिल जाएगा। तो धनतेरस के दिन पान के पत्ते ज़रूर खरीद कर ले आएँ और माँ लक्ष्मी जी को इन्हें अर्पित करें। मतलब माँ लक्ष्मी जी के सामने यह पान के पत्ते चढ़ाएँ, क्योंकि माँ लक्ष्मी स्वयं इनमें वास करती हैं और माँ लक्ष्मी को पान के पत्ते बहुत ही प्रिय होते हैं। अब दिवाली के बाद आपको इन पान के पत्तों का क्या करना है, तो इन्हें आप जल में प्रवाहित कर सकते हैं या किसी पेड़ पौधे के बीच में इन्हें रख दें। चलिए बात कर लेते हैं दूसरी वस्तु जो आपको धनतेरस के दिन ज़रूर खरीद कर लानी चाहिए, क्योंकि यह एक चीज को अगर आप धनतेरस के दिन खरीद कर लाते हैं तो धन की देवी माँ लक्ष्मी श्री हरि विष्णु जी के साथ घर आती हैं और फिर कभी आपके घर को छोड़कर नहीं जाती। देखिए, जहाँ श्री हरि विष्णु होते हैं वहाँ पर माता लक्ष्मी जी का वास होता है। इसलिए सबसे पहले आपको भगवान विष्णु जी को प्रसन्न करने का प्रयास करना चाहिए, क्योंकि जहाँ विष्णु भगवान का वास है वहाँ से माता लक्ष्मी छोड़कर कभी नहीं जाती हैं। अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी हमेशा प्रसन्न रहें, आपके घर में हमेशा वास करें, तो आप सबसे पहले भगवान विष्णु जी को प्रसन्न करें, विष्णु जी को अपने घर में वास करा लें, फिर तो माता लक्ष्मी जी कभी आपके घर को छोड़कर जाएँगे ही नहीं। माँ लक्ष्मी, अब माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न करना है तो यह दूसरी वस्तु धनतेरस के दिन ज़रूर खरीद कर लाएँ। दूसरी वस्तु है हल्दी, जो कि हरि को बहुत प्रिय है, भगवान विष्णु जी को बहुत प्रिय है। आप क्या करें कि हल्दी या तो साबुत लेकर आ सकते हैं, गांठ ले आ सकते हैं, या फिर हल्दी पीसी हुई भी लेकर आ सकते हैं। आपको हल्दी दस रुपए की भी मिल जाएगी, पाँच रुपए की भी मिल जाएगी, बीस रुपए की भी हल्दी मिल जाएगी। तो आप अगर पैकेट वाला लेकर आएँ या फिर गांठ वाली लेकर आएँ, देखिए हम उपाय बताते हैं। ये जो हल्दी लेकर आएँगे मार्केट से, तो सबसे पहले आपको हल्दी का टीका, अगर आपने पाउडर लाया है तो भगवान विष्णु जी को पाउडर का टीका जो हल्दी का ज़रूर माथे पर लगाएँ और माता लक्ष्मी जी के भी आप माथे पर टीका लगाएँ और आप इसे वहीं भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी के सामने इस हल्दी को रख दें। बाद में इस दीपावली के बाद इस हल्दी को आप थोड़ा सा पीले कपड़े में या पीले कागज़ में लपेटकर धन पेटी पे रख दें, अलमारी पे रख दें, बाकी आप यूज़ कर सकते हैं। और थोड़ा सा हल्दी आप निकाल कर आप नित्य इसे अपने माथे पर लगाएँ। दोस्तों, इसे माथे पर लगाने से आपके चेहरे पे चमक तो आएगी, मान सम्मान मिलेगा। जहाँ भी जाओगे लोग मान सम्मान करेंगे, कद्र करेंगे, धन वैभव यश विजय की प्राप्ति होगी और धन के स्थान पर रखने से धन बढ़ता चला जाएगा और आप इसका नित्य इस्तेमाल करेंगे तो निरोग भी रहेंगे। तो हल्दी बहुत सस्ती छोटी सी चीज है, इसे भी लेकर ज़रूर आएँ। अब तीसरे क्रम पर आता है धनिया। धनिया माता लक्ष्मी जी को बहुत ही प्रिय वस्तु है। धनिया कहते हैं जहां धनिया होती है वहां माता लक्ष्मी स्वतः ही वास करने चली आती हैं। आप धनतेरस के दिन दस रुपए की, पाँच रुपए की, बीस रुपए की धनिया ज़रूर खरीद कर लेकर आएँ। सस्ती छोटी सी चीज़ आपको मिल जाएगी आराम से, इसे खरीद कर लेकर आएँ और आप इसे माता लक्ष्मी जी के सामने आप एक लाल पोटली में बना के रख दें और इसकी पूजा पाठ जब भग माता लक्ष्मी जी के करेंगे दीपावली के दिन आप इसे ये करें। धनतेरस के दिन खरीद कर लाना है, दीपावली के दिन इसकी पूजा करना है और फिर दीपावली के बाद इसे आप एक गमले में एक क्वारी बनाकर इसको बो दें और जब ये उगेगी और इसकी पत्तियां तोड़कर आप जब खाएंगे, सब्जियों में डालकर खाएंगे तो यानी ये आपके शरीर को निरोग बनाएगा, माता लक्ष्मी का आशीर्वाद रहेगा, आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे और आपका पूरा महक उठेगा घर। तो धनिया जरूर लेकर आएं। तो वैसे तो साबुत धनिया भी थोड़ा सा आप लाल कपड़े में लपेटकर पूजा स्थान पर रखें तो बहुत ही शुभ होता है। साथ ही धनतेरस के दिन आप एक चांदी का सिक्का लेकर आए। हालांकि चांदी का सिक्का आपको दस रुपए में नहीं मिलेगा, लेकिन ये बहुत ही शुभ होता है, जिसमें माता लक्ष्मी गणेश भगवान की आकृति बनी हो। चांदी का सिक्का लेकर आए या फिर आप चांदी का एक कछुआ भी लेकर आ सकते हैं धनतेरस के दिन, दीपावली के दिन। साथ ही आप एक दस रुपए का झाड़ू जरूर लेकर आए। देखिए, झाड़ू सबसे सस्ती और छोटी सी चीज है, दस रुपए में मार्केट में मिल जाएगा, बीस रुपए में मिल जाएगा। देखिए दोस्तों, झाड़ू में जिसमें प्लास्टिक ना लगी हो, झाड़ू बहुत ही शुभ और पवित्र होती है क्योंकि माता लक्ष्मी जी का प्रतीक मानी जाती है। धनतेरस के दिन आपको झाड़ू लाना है और दीपावली के दिन आप इसकी विधिवत पूजा करें। दीपावली के दिन आप इसे एक लाल कपड़ा बिछा दे, उसके ऊपर झाड़ू रख दे, फिर इस झाड़ू में कुमकुम थोड़ा लगा दे, हल्दी और चावल युक्त मिला हुआ इसमें छिड़क दे, थोड़े से लाल पुष्प छिड़क दे और ऊपर से आप यानी एक रुपये सिक्का रख दे और फिर आप इसे ऊपर से लाल कपड़े से ढक दें। दीपावली के दिन आप इसकी पूजा पाठ करके दीपावली के अगले दिन सूर्य उदय से पहले पूरे घर की सफ़ाई करें इस झाड़ू से। आपके घर से निर्धनता, गरीबी, दरिद्रता सब भाग जाएगी। माता लक्ष्मी जी की कृपा बरसेगी। तो धनतेरस के दिन आप दस रुपए की एक छोटी सस्ती झाड़ू भी लेकर आ सकते हैं। दो झाड़ू लेकर आए जब भी लेकर आए तो। दोस्तों, झाड़ू बहुत ही पवित्र होती है। साथ ही इस दिन कौड़ी लेकर आए। कौड़ी बहुत ही शुभ और पवित्र होती माता लक्ष्मी जी का प्रतीक धनदायक, सुख समृद्धि, ऐश्वर्य में वृद्धिदायक होती है। साथ ही माता लक्ष्मी जी के चरण पादुका लेकर आए इस दिन, ये भी बहुत शुभ और पवित्र होती है। साथ ही साथ इस दिन कुछ जड़ी बूटियाँ भी लेकर आ सकते हैं, जैसे केले की जड़ लेकर आए, तुलसी की जड़ लेकर आए, साथ ही साथ गोलर की जड़ लेकर आए, जो बहुत ही पवित्र और शुभ होती है। इस दिन लड़ जीरे का जड़ भी लेकर आ सकते हैं। लड़ जीरे का जड़ आपको आसानी से मिल जाएगा, जिसे अपमार्ग बोलते हैं, चिड़चिड़ा भी बोलते हैं। साथ ही इस दिन शंख लेकर आए, शंख लेकर आए, शंख इस दिन लेकर आए और बजाएँ तो शत्रुओं का दमन भाग जाते हैं, शत्रु दुम दबाकर। तो दोस्तों, इनमें से कोई भी एक चीज आप अपने सामर्थ्य के अनुसार जरूर लेकर आएँ। दोस्तों, हम समझ सकते हैं ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। माता लक्ष्मी जी से संबंधित ये वीडियो है, धनतेरस से संबंधित ये वीडियो है, इसलिए वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, लोगों तक पहुंचाइएगा और चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करिएगा। कमेंट में अपनी राशि का नाम जरूर लिखिएगा और आप जय माता लक्ष्मी भी जरूर लिखिएगा।